काली घाटी के जंगल में सुबह सुबह सभी जानवर इकट्ठा होकर कुछ बातें कर रहे थे। jangal ka raja जो अलग बैठा हुआ कह रहा था, हमारे जंगल को खतरा है, कोई इंसानी बच्चा जंगल में घुस गया है, हमें उस इंसानी बच्चे को जंगल से बाहर निकालना है, लेकिन ये काम करेगा कौन? सभी जानवरों ने कहा, राजा जी आप करेंगे, और कौन करेगा, आपसे भी ज्यादा बहादुर कोई है। शेर थोड़ा घबरा गया। उसने अपने मन में कहा, राजा हूं तो क्या मुझे डर नहीं लगता? इतने में वो बच्चा सामने से ही आ जाता है। सारे जानवरों में भगदड़ मच गई। शेर अकेला बचा। शेर अलग डर रहा था, बच्चा अलग डर रहा था। बच्चा बोला, शेर ऑनकल मुझे मत खाना, मैं बहुत भूखा हूं, मैं तीन दिन से खाना नहीं खाया हूं, मैं यहां भटक कर आ गया हूं। शेर को बच्चे पर दया आ गई। उसने सभी जानवरों को बुलाया, कहा, इसे खाने के लिए कुछ लाओ। तो जानवरों ने कुछ फल लाए, बच्चे ने खाया, उसके जान में जान आई। सब जानवर उसे चारों तरफ से घेर कर खड़े। बच्चा खाने के बाद वहीं सो गया। उस दिन से सब जानवरों के साथ जंगल में ही रहने लगा। बच्चा जानवरों के साथ दौड़ता और खेलता।
भागो और तेज भागो, और भागो और भागो, वाह वाह वाह, टिक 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 टिक।
एक दिन जंगल में एक शिकारी आया। उसने एक हिरण को जाल में फंसा लिया। हिरण छटपटा रही थी। इतने में लड़का शिकारी के सामने आता है और कहता है, हिरण को छोड़ दो, नहीं अच्छा नहीं होगा। शिकारी कहता है, ये छोटा सा बच्चा मुझे रोक रहा शिकार करने से। बच्चे ने फिर कहा, समझ में नहीं आ रहा, यहां से चले जाओ। शिकारी ने कहा, नहीं जाऊंगा। इतने में शेर शिकारी पर हमला कर देता है। शिकारी का पते हुए कहता है, मुझे माफ कर दो। लड़का कहता है, जब मैं कह रहा था तुमने सुना? शिकारी बोला, मुझसे गलती हो गई, अब कभी नहीं इस जंगल में आऊंगा। लड़का बोला, शेरू चाचा जाने दो इसे, लेकिन अब यहां कभी वापस मत आना। शिकारी वहां से अपनी जान बचाकर भागता है। लड़का हिरण को आजाद करता है। सभी जानवर बहुत खुश थे और जानवरों ने लड़के का नाम मोगली रखते हैं। यहाँ शिकारी अपने गांव आकर गांव वालों को बताता है कि जंगल में जानवरों के साथ एक इंसानी बच्चा भी रहता है। ये बात आग की तरह फैल गई और पुलिस को भी पता चल गया। उस लड़के के माता-पिता को भी पता चल गया कि मेरा ही बेटा है जो जंगल में खो गया था। गांव वाले और उसके माता-पिता पुलिस के साथ मिलकर जंगल में उस बच्चे को ढूंढने चले जाते हैं। इधर जंगल में खबर फैल चुकी थी कि गांव के कुछ लोग जानवरों को मारने आ रहे हैं। सुबह ही एक सभा बुलाई गई जिसमें सारे जानवर थे। शेर ने कहा, आज का राजा मोगली है, मोगली खड़े हो जाओ और बोलो। मोगली ने खड़े होकर सारे जानवरों से कहा, घबराने की कोई बात नहीं है, मैं उनसे बात करूंगा, अगर नहीं मानेंगे फिर जो होगा सही उस समय किया जाएगा, हर कोई अपने आप को तैयार रखे। सभी जानवरों ने कहा, ठीक है।